बिहार की सियासत के लिए आज का दिन बेहद खास है। आज नई सरकार का पहला कैबिनेट विस्तार होने जा रहा है। साढ़े ग्यारह बजे राजभवन में नए मंत्रियों को शपथ दिलवाई जाएगी, लेकिन उसके ठीक पहले राजनीतिक गलियारे से एक दुखद खबर सामने आ रही है। पिछली सरकार में मंत्री रहे बीजेपी के विधायक subhash singh का निधन हो गया है। गोपालगंज से विधायक रहे subhash singh का पिछले दिनों किडनी ट्रांसप्लांट हुआ था। आज तड़के delhi aiims में उनका निधन हुआ। उनके पारिवारिक सूत्रों के मुताबिक सुबह तकरीबन दो बजकर पैंतालीस मिनट पर subhash singh ने अंतिम सांस ली। पिछली सरकार में 2020 के अंदर विधानसभा चुनाव के बाद subhash singh को बिहार का सहकारिता मंत्री बनाया गया था। सहकारिता मंत्री बनने के बावजूद subhash singh ज्यादातर कामकाज से दूर रहे। किडनी ट्रांसप्लांट उन्होंने कोलकाता में करवाया था, लेकिन उनकी तबीयत में सुधार नहीं हुआ और अब subhash singh का निधन हो गया है। लंबे अरसे से बीमार subhash singh गोपालगंज जिले से आते थे। 2015 के चुनाव में भी उन्होंने जीत हासिल की थी और 2020 के विधानसभा चुनाव में जीत हासिल करने के बाद subhash singh को बीजेपी ने कैबिनेट में जगह दिलवाई थी, लेकिन अब subhash singh इस दुनिया में नहीं है। subhash singh के निधन के बाद राजनीतिक गलियारे में शोक की लहर दौड़ गई है। एक तरफ चर्चा यह भी हो रही है कि subhash singh जो पूर्व मंत्री थे, उनके निधन के बाद कैबिनेट विस्तार का आयोजन कैसे होगा। इसको लेकर के अभी तक कोई जानकारी आधिकारिक तौर पर सामने नहीं आई है, लेकिन कैबिनेट विस्तार के ठीक पहले subhash singh का निधन बिहार के राजनीतिक गलियारे में शोक की लहर पैदा कर गया है। subhash singh के निधन पर बीजेपी के राज्यसभा सांसद और पूर्व डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी ने शोक जताया है। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल समेत अन्य नेताओं ने भी अपनी शोक संवेदना जताई है। पूर्व डिप्टी सीएम तारकिशोर प्रसाद ने इसे भारतीय जनता पार्टी के लिए बेहद दुखदाई पल बताया है। तमाम नेताओं की तरफ से अलग-अलग शोक संदेश आ रहे हैं, लेकिन subhash singh इस दुनिया को अलविदा कह गए हैं।